टीवी सीरियल नाम करन के आपके फेवरिट जोडी नील और अवनी के बीज यू तो बड़ी टेंशन चल रही है लेकिन रियल लाइफ में नील यानी की इमाम जोहन और अवनी यानी अदिती राथ हो और दोनों को ही मिल गया है अपना अपना प्यार आखिर कौन है नील और अ प्यार में पढ़ जाते हैं और फिर आगे इनका रिष्टा शादी तक पहुच जाता है ऐसा ही कुछ नाम करन की फेमस जोड़ी नील और अवनी के साथ भी हो रहा है वैसे तो नील और अवनी की लाइफ में इन दिनों काफी टेंशन चल रही है सीरियल में दोनों के भी छगड़ा चलता रहता है लेकिन अब जनाब ये तो परदे के आगे की कहानी है परदे के पीछे नील और अवनी यानि की जैन इमाम और अदिती राठोर की दोस्ती एक अलग ही मुकाम पर पहुच रही है सवर्सस की मारे तो अदिती और जैन सीरियल में काम करने की दोरान एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन गए है दोरों को कई बार शो के बाद काफी बार देखा जा जुका है अजी हद तो तब हो गई जब एक इंट्रिव्यू में जैन ने अदिती की तारीफों के पुल बानने शुरू कर दिये जैन ने कहा कि अदिती काफी समझदार है और वो अपने काम पर खूब ध्यान देती है मेरा बस चले तो मैं मौका देखते ही उनसे शादी कर लूँ तो सुना अपने नील अपनी अवनी को सीरियल की कहारी में ही नहीं बलकि रियल लाइफ में भी अपनी दुलनिया बनाने का असा अपना देख रहे है अब ये बात नील ने मजाक में कही या वो वाकई अदिती को लेकर सीरियस हैं ये तो वही जाने वैसे हम आपको बता दें कि पिछले दिनों ही अदिती का उनके लॉंग टाइम बॉइफरेंट श्रीधन से ब्रेक अप हुआ है जो की बॉडी बिल्डर हैं और काफी वक्त से एक दूसरे के साथ रेलेशन्शिप में थे और अदिती ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया पर शेयर करकर दी थी पताया जाता है कि अदिती शीदन को वक्त नहीं दे पा रही थी शूटिंग के चलते वो काफी बिजी हो गई थी और दोनों के बीच तनाव बढ़ता गया आखिर कर दोनों ने ब्रिक अप कर ही लिया अदिती राठो और फिलहाल नामकरण में एक्टर जैन इमाम यानिकी नील के साथ तौन स्क्रीन रोमेंस वर्मा रही है और नील तो रियल लाइफ में भी अपनी के फैन हो गए है इनकी रोमेंटिक जोड़ी दर्शकों को खुब पसंदाती है अब देखते हैं क्या इस टीवी शो से टीवी की दुनिया को एक नया कपल मिलता है या नहीं यार रपोर्ट आईबीसीट्वेनिफोर